हाय एवरीवन, मैं वीरेंद्र कुमार आप सभी का अपने channel VKC Learning Point पे स्वागत करते हैं। आज हम सभी देखेंगे निर्माण विशिष्टियों के अंतर्गत Quantity surveying and valuation में जो हमारा पढ़ाया जाता है उसमें पत्थर कार्य या Stone work कि जो पत्थर कार्य किए जाते हैं वह किस प्रकार से किए जाते हैं। तो जो हमारे पत्थर कार्य होते हैं ये चार प्रकार के होते हैं, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं। तो इसमें सबसे पहला जो हमारा है रद्दाहीन ढोका चिनाई, इसको कहा जाता है random rubble masonary, rubble masonary. जो हमारा रद्दाहीन ढोका चिनाई किया जाता है इसमें जो हमारे पत्थर खदानों से निकाल करके प्रयोग में लाया जाता है ये बिडोले होते हैं, बिडोल होते हैं या कह सकते हैं कि सिराहीन होता है। यानी ये पत्थर खदान से निकाला गया, जिस भी आकार में हो उसी आकार में ला करके चिनाई के लिए प्रयोग में किया जाए तो वह हमारा रद्दाहीन ढोका चिनाई कहलाता है। जो हम ढोका पत्थरों के लिए ढोका पत्थर का प्रयोग करेंगे वह हमारा कठोर होना चाहिए, जो भी पत्थर हो कठोर होना चाहिए, ठोस होना चाहिए, भारी व टिकाऊ होना चाहिए। यानी इस प्रकार से हो कि वह हमारा मजबूत हो, इसमें किसी भी प्रकार की दरार, फटान या खोखला इत्यादि का दोष ना हो। यह जो पत्थर प्रयोग में लाया जाएगा वह हमारा ग्रेनाइट, ग्रेनाइट का टुकड़ा होगा, चूना पत्थर, पत्थर का टुकड़ा होगा, बलुआ पत्थर, बलुआ पत्थर का टुकड़ा होगा और हमारा क्वार्टजाइट पत्थर का टुकड़ा होगा। जो भी पत्थर प्रयोग में लाए जाएंगे वह पत्थर हमारा अनुमोदित खदानों से ही प्राप्त किया जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि किसी भी खदान से ला करके प्रयोग कर लिया जाए। और जो भी पत्थर होगा उस पत्थर, वह पत्थर हमारा एक सुकार्य माप में होना चाहिए, ताकि जो हमारा राजमिस्त्री हो, राज कारीगर या राजमिस्त्री हो, मेसन जिसको कहा जाता है, वो हाथों से उठा करके उस पत्थर को दीवालों पे सरलता से रख सके। और जो पत्थर की चौड़ाई होती है, वह चौड़ाई पत्थर का दीवार की मोटाई का तीन बटे चार से अधिक अधिक परंतु पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। और जो हमारा पत्थर होगा, उस पत्थर की जो ऊंचाई रखी जाएगी वह तीस सेंटीमीटर तक का रखा जा सकता है। और जो पत्थर होंगे, इसके जो कोने होंगे, वह कोने तीखे नहीं होने चाहिए और ना ही गोल होना चाहिए, क्योंकि अगर गोल होगा या कोने बहुत तीखे होंगे तो ऐसी स्थिति में वह चिनाई कार्य के लिए उपयुक्त नहीं होगा, यानी उसका प्रयोग चिनाई कार्य में नहीं किया जा सकता। लेकिन उन पत्थरों को हथौड़ों के द्वारा कुछ गढ़ाई करके, पूर्णतः नहीं, यानी जो कोने हैं उनको तोड़ दिया जाए, अगर गोल है तो उसको कुछ खुरदुरा कर दिया जाए और फिर दीवार में उसको टिकाया जा सकता है, यानी दीवार में उसको लगा करके चिनाई कार्य किया जा सकता है। जो हमारा रद्दहीन ढोका चिनाई कार्य किया जाता है, इसमें जो पत्थर होंगे या पत्थर को दीवार में रखने से पहले क्या किया जाएगा कि गीला कर लिया जाएगा, यानी इसको भिगो लिया जाएगा। भिगोने से इसमें जो भी नमी की आवश्यकता होगी वह नमी को यह अवशोषित कर लेगा और फिर इन पत्थरों को एक दूसरे से सटा कर उसमें रखेंगे। लेकिन इस प्रकार से सटाया जाएगा कि उनके बीच में दो सेंटीमीटर तक का गैप रहे, जिसमें कि मसाला भरा जा सके। और जो इनकी ऊर्ध्वाधर जोड़े होंगे, जैसे कहा जाए पत्थर हमारा गढ़ा हुआ नहीं रहेगा, तो इस प्रकार से यहाँ पे ऐसे अगर रख दिया गया ऐसे करके, तो इनके बीच में, पत्थरों के बीच में कुछ दूरियाँ बनी रहें, तो इस प्रकार से रखा जाएगा। और इनके जो ये जोड़ होंगे ऊर्ध्वाधर वाले, ये एक सीध में नहीं आने चाहिए, यानी भंगता होनी चाहिए, यानी जोड़ एक दूसरे के ऊपर में ना आए। और जो हमारा बड़ा पत्थर होता है, जैसे ये पत्थर हमारे बड़े हो गए, और तो इनके बीच में यहाँ पे जो होगा वह गैप अधिक हो जाएगा। तो इस अधिक वाले गैप जहाँ पे हो रही है वहाँ पे पत्थर के स्पेल स्पेल्स को या कह सकते हैं चिप्स को भर सकते हैं। लेकिन जब इसका परिमाण ज्ञात किया जाएगा, परिमाण को ज्ञात किया जाएगा तो परिमाण इसका 20 परसेंट तक कम कर दिया जाएगा। और अगर बात किया जाए तो जो दीवार हमारी होगी उचित दूरी पर जीरो दशमलव पाँच वर्ग मीटर में धुर पत्थर का उपयोग करना होगा। यदि दीवार की जो मोटाई है उसको हम 60 सेंटीमीटर तक करते हैं तो जो चौड़ाई होगी उसमें दो धुर पत्थर को 15 सेंटीमीटर तक चढ़ाव में लगाए जा सकते हैं। तो इस प्रकार से हमारा रद्दाहीन ढोका चिनाई कार्य किया जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं रद्दा युक्त ढोका चिनाई कार्य, यानी इसमें क्या किया जाएगा कि रद्देदार चिनाई किए जाएंगे, यानी पत्थर पे नक्काशी वगैरह नहीं करेंगे अब भी, लेकिन चिनाई करते समय पत्थर को हम क्या करेंगे, रद्दे के रूप में प्रयोग करेंगे। लेकिन यहाँ पे भी जो चिनाई के लिए पत्थर हम प्रयोग करेंगे वह हमारा किसी स्वीकृत खदान से ही प्राप्त किया जाएगा और उसी पत्थर को हम प्रयोग में लाएंगे। और आवश्यकता पड़ने पे जो पत्थर होंगे उनके साइड के किनारे यदि कुछ इधर उधर हो रहे हैं तो उनको काट दिया जाएगा, फिर उनका प्रयोग किया जाएगा। इसमें जो पत्थर प्रयोग किए जाएंगे वो लगभग घनाकार आकार के होंगे, यानी घन के आकार के होंगे। जो पत्थर का खंड होगा वह अपने आधार पे बहुत ही सुदृढ़ता से टिक सके, इस प्रकार के पत्थर प्रयोग में लाएंगे। अगर इस पत्थर पे किसी भी फलक पे उभार है तो वह उभार चार सेंटीमीटर से अधिक का नहीं होना चाहिए, और यदि साइड पे है तो वह ढाई सेंटीमीटर तक का हो सकता है। जब हम रद्दायुक्त ढोका चिनाई की ढोका चिनाई का कार्य करते हैं तो यहाँ पे भी हम पत्थरों को भिगो लेते हैं, भिगो करके ही प्रयोग करते हैं। और यहाँ पे जो रद्दे की मोटाई रखी जाती है वह कम से कम पंद्रह सेंटीमीटर तक रखा जाता है, लेकिन अधिक से अधिक यह 30 सेंटीमीटर तक रखा जा सकता है। यानी जो चिनाई कार्य होगा वह 15 और 30 के बीच में ही होगा। यानी एक रद्दे की जो मोटाई होगी वह कम से कम 15 सेंटीमीटर और अधिक से अधिक 30 सेंटीमीटर तक ही रखा जाएगा। और इसमें जो कोनिया पत्थर रखे जाएंगे वो एकांतर रखे जाएंगे, हेडर स्ट्रेचर रखे जाएंगे और जो भी पत्थर होगा वो खोखला नहीं रखेंगे। और इसमें किसी भी प्रकार का स्पेल या कह सकते हैं चिप्स या कट्टल को नहीं भरा जाएगा। साथ ही साथ कह सकते हैं चिनाई में डेढ़ से 1.8 मीटर के अंतराल पर धुर पत्थर लगाने चाहिए। जैसे अगर कहा जाए कि रद्दा युक्त चिनाई किया जा रहा है तो जो हमारा कुर्सी होगा, देहल होगा, छत की तली होगी, इस पर रद्दे ठीक क्षैतिज व समतल रखे जाएंगे। और ढोका चिनाई के लिए जो सीमेंट मसाला तैयार किया जाता है वह एक अनुपात तीन से लेकर के एक अनुपात छः तक का प्रयोग किया जाता है। लेकिन वहीं पे यदि चूना मसाला प्रयोग किया जाता है तो वह एक अनुपात दो से एक अनुपात तीन का चूना मसाला बनाया जाता है। और जब सीमेंट मसाला बनाया जाता है तो वह सीमेंट मसाला हमारा एक अनुपात तीन से एक अनुपात छः के बीच बनाया जाता है। और इसमें जो जोड़ होते हैं उन जोड़ों की मोटाई 10 से 12 एम एम तक रखा जाता है और इसकी तराई सात दिनों तक की जाती है। तो इस प्रकार से हमारा रद्दा युक्त ढोका चिनाई कार्य किया जाता है। अब हम बात करते हैं असलर या संगीन चिनाई, असलर या संगीन चिनाई। तो इसमें जो पत्थर के टुकड़े प्रयोग किए जाएंगे वह पत्थर का टुकड़ा हमारा ईंट जैसा घनाकार होगा। यानी यहाँ पे जो पत्थर प्रयोग करेंगे उन पत्थरों को क्या किया जाएगा, पहले अच्छे प्रकार से काट लिया जाएगा और काट करके वह ईंट के आकार का बना लिया जाएगा। यानी गढ़े हुए पत्थर प्रयोग करेंगे और इस प्रकार से जब गढ़े हुए पत्थर प्रयोग करेंगे तो इनके बीच में जो जोड़ बनाए जाते थे वह जोड़ हम और कम कर कर देंगे। लेकिन यहाँ पे भी जो पत्थर प्राप्त किए जाएंगे वह हमारा स्वीकृत खदान से ही प्राप्त किया जाएगा। और जो भी पत्थर होगी उस पत्थर की मोटाई 15 सेंटीमीटर से कम नहीं रखेंगे। अगर गढ़ाई की बात किया जाए कि जब असलार असलर चिनाई की जाती है तो असलर चिनाई में प्रत्येक जो हमारा खंडक या पत्थर का टुकड़ा होता है उसको एक निश्चित माप में और शक्ल में बना लिया जाता है या काट करके बना लेते हैं। और इसके जो फलके होती हैं उन फलकों को साफ कर लिया जाता है, साफ व सपाट या अच्छा बना लिया जाता है जिससे कि देखने पे अच्छा लगे। और जब ये सारी व्यवस्थाएं पत्थर को काट करके कर लिया जाएगा तो इसमें जो जोड़ होगी उस जोड़ की मोटाई कम हो जाएगी। और यहाँ पे जब कम किया जाएगा तो वह हमारा छः एम एम गहराई तक का होगा। चिनाई रद्दे में रखी जाने वाली जो पत्थर होगी उसकी ऊपरी और निचली सतह छेनी से छेनी से गढ़ाई करके समतल कर लिया जाएगा और फिर उसका प्रयोग किया जाएगा। फिर भी अगर इसमें जो फ्लक होंगे अगर उस पर उभार हो रहा है तो वह उभार तीन एम एम तक ही ऊंचा नीचा होगा। अगर चिनाई की बात किया जाए कि अब चिनाई किस प्रकार से किया जाएगा, तो चिनाई करने के लिए खंडकों को पहले अच्छी प्रकार से भिगो लेंगे जिससे कि यह मसाले से पानी को ना सोखने पाए, और फिर इनको एक के ऊपर दूसरा पत्थर इस प्रकार से रखते हुए चले जाएंगे। और जब इस प्रकार से रखा जाएगा तो इनके बीच का जो गैप होगा यह छः एम एम तक ही रहेगा, यानी छः एम एम दो के बीच में गैप रखेंगे। और जब इसकी लंबाई जो होगी वह 1.5 मीटर से 1.8 मीटर तक हो जाएगी तो इसी के बीच में हम क्या करेंगे कि एक धुर पत्थर लगा लेंगे। तो इस प्रकार से इसकी चिनाई करेंगे। और जो ये हमारे जोड़ होंगे ये ऊर्ध्वाधर जोड़ एक ही सीध में नहीं आने देंगे। तो इस प्रकार से हमारा असलर या संगीन चिनाई कर लिया जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं पत्थर की कोर पट्टी की। तो कोर पट्टी क्या होता है? जैसे कहा जाए कि जो पूर्व ढालित यानी पहले से जो कंक्रीट ढाल करके बनाए जाते थे, पतले पतले प्लेटों के रूप में बना ली जाती थी, वैसे पत्थर को भी काट करके पतले पतले प्लेट बना लिए जाएंगे। और इन प्लेटों को जो दीवार होंगी उन दीवारों के फलकों पे जड़ दिया जाएगा।
या लगा दिया जाएगा, जिससे क्या होगा कि जो हमारी दीवार होगी, इस दीवार की सुंदरता बढ़ जाएगी। लेकिन यह कोर पत्थर सुंदरता को बढ़ाएगी या कह सकते हैं कि इसको फलक को ढककर आवरण के रूप में काम करेगी। और यह जो पत्थर होगा, यह पत्थर हमारा ग्रेनाइट का प्रयोग कर लेंगे या फिर कह सकते हैं कि मार्बल का प्रयोग कर लिया गया या स्लेट स्लेट पत्थर का प्रयोग कर लिए जाएंगे और इनके फलकों पे इसको चिपकाया जाता है। लेकिन जब इनके दीवार के फलकों पर इन पत्थरों को चिपका दिया जाता है तो इससे जो संरचना पर भार आता है, यह भार के सहन करने के लिए नहीं बनाया जाता है। भार सहन करने में इसका कोई योगदान नहीं होता है। अब हम बात करते हैं कि जो कोर पट्टी है, इस कोर पट्टी को कैसे लगाना है, यानी किस प्रकार से लगाया जाएगा। तो जब भी कोर पट्टी दीवार के सतह पे लगाई जाती है तो बहुत ही सावधानी पूर्वक लगाया जाता है, जिससे कि दीवार के फलक को यह मजबूती से पकड़ सके। इसमें जो जोड़ होंगे, जितने भी जोड़ होंगे वो जोड़ सीधे होंगे तथा समान होंगे, जिससे कि वह एक डिजाइन की भांति दिखे। जो कोर पट्टी होगी, जब इसको दीवालों पे जकड़ा जाए तो यह धातु के सिकंजे लगाए जाते हैं, जिससे कि उस पे जंग ना लगने पाए। और जो भी कोर पट्टी हमारी होगी, कोर पट्टी कह सकते हैं एक प्रकार से टाइल की टाइल उसकी दीवारों पे चिपकाया जाएगा, टाइल को ही कोर पट्टी कहा गया। इस, इसको कोर पट्टी को कहा जाता है क्लेडिंग, क्लेडिंग कहा जाता है। तो जो कोर पट्टी हमारी होती है, जब इस कोर पट्टी की जो मोटाई रखी जाती है, यह हमारा 50 एम एम तक ही रखा जाता है। और इसकी जो लंबाई चौड़ाई होती है, यह एक मीटर या इससे भी अधिक लंबाई चौड़ाई में प्राप्त किया जा सकता है। लेकिन इतना ही होगा जिससे कि इसमें हस्तन करने पर, परिवहन करने पे या एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में किसी भी प्रकार की दिक्कत ना होने पाए। इस माप में इसको रखा जाता है और इस प्रकार से इसको लगाया जाता है कि इसमें किसी भी प्रकार की क्षति ना पहुंचने पाए। तो ये हमारे हो जाते हैं पत्थर कार्य या पत्थर चिनाई, यानी पत्थर चिनाई एक रंध्रयुक्त रद्दाहीन ढोका चिनाई किया गया, जिसमें क्या होगी कि जब चिनाई की जाएगी तो पत्थर की चिनाई करते समय इसमें रद्दे नहीं बनेंगे। एक रद्दा युक्त है, इसमें जब चिनाई किया जाएगा तो इसमें इस प्रकार से रद्दे बने होंगे। तीसरा है एसएलआर या संगीन चिनाई। एसएलआर या संगीन चिनाई में किया जाए, क्या किया जाएगा कि जो पत्थर प्रयोग किए जाएंगे इनको गढ़ करके यानी काट छाट करके इस पे नक्काशी करके घनाकार बना लेंगे, ईंट जैसा बना लेंगे और फिर उस ईंट का प्रयोग करेंगे, इसमें भी रद्दे जैसा होगा। जब हम रद्दाहीन करते हैं तो यहाँ पे 12 से 12 एम एम के आसपास तक का क्या करते हैं कि जोड़ छोड़ते हैं, 10 से 12 एम एम का जोड़ छोड़ते हैं। इसमें भी जोड़ 10 से 12 एम एम ही छोड़ा जाता है, लेकिन जब एसएलआर चिनाई करते हैं तो इसमें 6 एम एम तक का ही जोड़ छोड़ा जाता है। इसमें जो पत्थर प्रयोग किया जाएगा यानी रद्दाहीन और रद्दा युक्त में इसमें पत्थर को काट करके नक्काशी नहीं की जाएगी, लेकिन संगीन चिनाई या एसएलआर चिनाई में पत्थर को काट करके नक्काशी किया जाएगा। कोर पट्टी जो हमारी होती है एक टाइल आकार का होता है, कह सकते हैं जैसे टाइल होती है उसी प्रकार की हमारी कोर पट्टी भी होती है। और इन कोर पट्टी को जो दीवार होती है उसके फलकों पे चिपका दिया जाता है, जिससे कि दीवार की सुंदरता बढ़ जाए। लेकिन जो दीवालों पे भार आता है उस भार को सहन करने के लिए कोर पट्टी का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो ये हमारे हो जाएंगे Stone work. यदि यह वीडियो आप सबको अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।